नमस्ते साथियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत और बहुत बहुत धन्यवाद मुझसे जुड़ने के लिए। आज मैं आपको एक दिलचस्प कहानी सुनाऊँगा। आशा करता हूँ कि आपको कहानियाँ सुनना पसंद है। भाई मुझे तो बहुत पसंद है और कहानियाँ बताना भी पसंद है। तो एक ऐसी कहानी है जिससे हमको बहुत बेहतरीन सीख भी मिलेगी और शायद सुनने में मजा भी आएगा। तो कहानी एक ऐसे व्यक्ति की है जो काफी आलसी था। तो ये हमारे इस कहानी का मुख्य किरदार है, जिसे हम नायक भी कह सकते हैं वरना खलनायक भी कह सकते हैं। तो ये जो हमारी कहानी का नायक है, हीरो है, इसकी एक आदत थी कि ये कहीं भी खड़े खड़े सो जाता, क्योंकि वो आलसी था, उसे सोना पसंद था, कामकाज करना ज्यादा पसंद नहीं था। लेकिन हमारे इस आलसी दोस्त की एक खूबी थी, और खूबी ये थी कि जब कभी वो सोता, सोते वक्त सपने देखता। अब आप कहेंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, हम सभी सपने देखते हैं। लेकिन उसके सपनों की विशेषता ये थी कि जो भी वो सपने में देखता वो वाकई में हकीकत में हो जाता, यानी वो भविष्य देख पाता अपने सपने में। अब क्योंकि वो आलसी था, उसके माँ-बाप उससे काफी तंग थे, उसके दोस्त उससे परेशान थे, क्योंकि वो कोई भी कामकाज नहीं करता था। तो क्योंकि उसके माँ-बाप उसके पीछे पड़े रहते कि भाई कुछ कामकाज कर लो, कुछ ढंग का काम कर लो, एक दिन तंग आकर उसने अपने एक दोस्त की सलाह ली। उसने कहा यार मुझे एक नौकरी दिला दो। तो उसका जो दोस्त था उसी राज्य की सेना में काम करता था। उसने कहा कि मैं आपको सेना में काम दिला दूँगा, आप मेरे साथ वहाँ पर काम कर सकते हैं। तो वहाँ का राजा काफी मशहूर था और उसकी सेना भी काफी बड़ी थी। तो दोस्त के कहने पर उसे सेना में भर्ती कर लिया गया। उसके बाद उसे प्रशिक्षित किया गया अगले दो तीन महीनों तक, और फिर उसे काम दिया गया कि वो उस राज्य के मुख्य द्वार पर द्वारपाल का काम करे, यानी ये देखे कि वहाँ से कौन आ रहा है और कौन जा रहा है, और अगर कोई संदिग्ध हो तो उसे रोक लिया जाए। तो ये काम उसे सौंपा गया। और क्योंकि भाई साहब आलसी थे, हर दिन जब कभी वक्त मिलता झपकी लगा लेते, सो जाते, काम की तरफ ज्यादा उनकी रुचि नहीं थी। अब होने वाला यह था कि अगले हफ्ते उस राज्य के जो राजा थे वो पड़ोसी राज्य में एक दौरे के लिए जाने वाले थे, और दौरे के वक्त उनका मकसद था कि वह वहाँ के लोगों से मिलें, उनका हालचाल पूछें, अपने मित्रों से भेंट करें, वगैरह वगैरह। अब हमारा जो हीरो है एक दिन पहले खड़े खड़े फिर सो जाता है, और क्योंकि वो सो जाता है उसे सपने में कुछ दिखाई देता है। उसे सपने में दिखाई देता है कि ये जो पड़ोसी राज्य है वहाँ पर एक भीषण भूकंप आने वाला है, और इस भूकंप में कई सारे लोगों की जान जाने की संभावना है, बहुत ज्यादा मात्रा में क्षति होने की संभावना है। अब क्योंकि उसे ये पता चलता है, वो दौड़ते दौड़ते अपने राजा के पास आकर कुछ कहने लगता है। वो कहता है, राजा साहब मैं आपसे कुछ दरख्वास्त करने आया हूँ। मैंने अपने सपने में देखा कि आप जो हैं पड़ोसी राज्य में जाने वाले हैं, लेकिन वहाँ पर कल एक भीषण भूकंप आएगा जिससे आपकी जान को खतरा है, तो मैं आपसे विनती करूँगा कि आप वहाँ पर न जाएँ।
अब राजा ने सोचा, यार इस पर यकीन करूँ कि नहीं करूँ? लेकिन राजा जो थे वो भी संभल संभल कर फूक फूक कर कदम रखना चाहते थे तो उन्होंने कहा, ठीक है, जान की बात है तो मैं इसकी बात सुन लेता हूँ। तो राजा ने कहा, ठीक है, मैं नहीं जाऊँगा। अब दूसरे दिन राजा ने अपने एक मंत्री को भेजा और कहा कि जाके मालूम करो कि वाकई में कुछ ऐसा हुआ था कि नहीं हुआ था। तो दूसरे दिन जब उनके मंत्री उस पड़ोसी गाँव में गए तो उन्हें पता चला कि वाकई में एक भीषण भूकंप आया था, जिसके चलते काफी मात्रा में लोगों की जान जा चुकी है और वहाँ पर काफी क्षति पहुँची है। तो ये बात सुनकर मंत्री जी पहुँचे राजा के पास और जैसे राजा ने ये बात सुनी वो काफी अचंभित हुए। उन्होंने तुरंत कहा, उस द्वारपाल को बुला लाओ। और हमारे जो हीरो थे वो द्वारपाल पहुँच गए और राजा ने अपने गले से एक सोने की माला निकाली और उसे भेंट वस्तु के तौर पर हमारे इस हीरो को दे दिया और कहा कि आपके लिए भेंट वस्तु है क्योंकि आपने सपने में भविष्य देखकर मेरी जान बचा ली। अब ये उपहार पाकर सैनिक जो है, हमारा हीरो काफी खुश हुआ। लेकिन उसी वक्त राजा ने उससे कहा, रुको, कुछ और भी कहना था तुमसे। तो उसने कहा, हाँ सी, बताइए राजा जी। तो राजा ने कहा, कल से काम पर मत आना। क्या कहा राजा ने? कल से काम पर मत आना। और उसे नौकरी से निकाल दिया गया। अब इस कहानी को देखने के बहुत सारे आयाम हैं, लेकिन जरा देखते हैं कि राजा ने उसे उपहार क्यों दिया। भाई, उपहार इसलिए दिया गया क्योंकि उस सैनिक ने राजा की जान बचाई, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उसने एक राजा की, एक इंसान की, व्यक्ति की जान बचाई, जो अपने आप में एक काबिले तारीफ है। लेकिन उसकी अहम ज़िम्मेदारी थी कि वो द्वारपाल का काम करे। इसका मतलब वो सो नहीं सकता, उसे नज़र रखनी है आने जाने वाले लोगों पर। और उसकी जो मुख्य भूमिका थी, उसे करने में वो असफल रहा और इसी के चलते राजा ने उसे नौकरी से निकाल दिया। अब इस कहानी को अगर आप देखें और परखें तो जरा आप अपनी ओर देखें और अपने आप से पूछें, क्या हम, हमें दिया गया काम उतनी ही बखूबी तरीके से निभा सकते हैं? क्या हम सक्षम हैं अपने काम को निभाने के लिए? क्योंकि कई बार हम हमारी तरफ़ आने वाली चीज़ों को देखते हैं, परखते हैं और ये समझने लगते हैं कि अगर हम थोड़ा बहुत नजरअंदाज भी कर दें चीज़ों को, अगर अपने काम में ढिलाई बरतें तो कोई बात नहीं, क्योंकि भूल चूक तो होती ही है। लेकिन कई बार ये भूल चूक काफ़ी दिक्कत दे सकती है। तो हो सकता है कि आपके पास भी बहुत सारे ऐसे चमत्कार हों जिसकी बदौलत आप किसी की मदद कर पाए, लेकिन इसका मतलब यह कतई नहीं होता कि आप आपकी मुख्य जो भूमिका है उसे नजरअंदाज करें या उसे भूल जाएँ। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि इस कहानी के माध्यम से आपको वो संदेश मिला होगा कि हमें हमारी भूमिका किस प्रकार निभानी है, कि हमसे हमारे परिजन, दूसरे हमारे साथी क्या उम्मीद रखते हैं। तो जो भी भूमिका आप निभाएँ, जो भी दायित्व आपको दिया हो, ये ज़रूर कोशिश करें कि आप उसको सौ प्रतिशत ईमानदारी के साथ, मेहनत के साथ और पूरे दिल के साथ शिद्दत से निभाएँ। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।